हेलो गाइस, आप देख रहे हैं cricket with vishal. आज virat kohli के बारे में बात करते हैं। हम virat kohli से चार बातें सीख सकते हैं और हमें क्यों सीखना चाहिए virat kohli से, क्योंकि वो आज एक रोल मॉडल है इंडिया के, इंडिया के, इंडिया के नहीं वर्ल्ड के, वर्ल्ड के रोल मॉडल है। उनसे हमें सीखना ज़रूरी है। अगर आप क्रिकेटर बनना चाहते हो तो आपको virat kohli से सीखना चाहिए, बहुत ज़रूरी है सीखना। तो आज मैं उनके बारे में आपको चार ऐसी बातें बताऊंगा जो आपके अंदर भी होनी चाहिए और आप भी नहीं है तो आप अपने अंदर लाने की कोशिश करें अगर आपको अच्छा क्रिकेटर बनना है। और सबसे पहले गाइज मैं आपको बता दूं, इस वीडियो पे सौ लाइक का एम है। इस वीडियो पे अगर आप सौ लाइक करोगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो एम एस धोनी के ऊपर बताऊंगा। एम एस धोनी की चार बातें जो हमें सीखनी चाहिए या पांच बातें। तो इस वीडियो पे सौ लाइक ज़रूर करें, मुझे भी पता चलेगा आप, आप लोगों तक मेरी वीडियो पहुंच रही है या आप लोगों को मेरी बातें अच्छी लग रही है या नहीं। वीडियो के बाद आप लाइक ज़रूर करें अगर आपको अच्छा लगे। तो सबसे पहली बात जो हम virat kohli से सीख सकते हैं, टाइम मैनेजमेंट। क्योंकि अगर आप बिगनर हो, क्रिकेट खेलना स्टार्ट कर रहे हो, क्रिकेट खेलते हो, आप एडवांस लेवल पे भी हो, क्रिकेट खेलते हो, तो आपके अंदर टाइम मैनेजमेंट वाली हैबिट होनी चाहिए, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको प्रैक्टिस करनी है, आपने सोचा मुझे प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है एक बजे, तो आपको एक बजे पहुंचना है, या आपने कुछ भी टाइम अपने अकॉर्डिंग सेट किया तो आपको उस टाइम पहुंचना है। आपको उसको डिले नहीं करना है कि मुझे दो बजे जाना है, मुझे तीन बजे जाना है, या मैं एक घंटा लेट जाता हूँ। आपको कभी भी ऐसा नहीं करना है। जो टाइम आपने सोच लिया उस टाइम आपको प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है। कुछ लड़के क्या होते हैं बिगनर्स जो क्रिकेट अकेडमी स्टार्ट करना सोचते हैं कि मुझे क्रिकेट खेलना है, स्टार्ट करनी है। आपने सोच लिया मुझे क्रिकेट अकेडमी स्टार्ट करनी है, आप कल कल में रह जाते हो। आप ये सोचते हो नहीं कल स्टार्ट करूँगा, कल स्टार्ट करूँगा, कल स्टार्ट करूँगा, या एक मंथ बाद स्टार्ट करूँगा, लॉकडाउन के बाद स्टार्ट करूँगा, तो आप उसमें ही रह जाओगे। आपने अगर सोच लिया मुझे क्रिकेट खेलना है, मुझे क्रिकेटर बनना है, तो आपको एकदम डिसीजन लेना है कि मुझे अकेडमी कल से ज्वाइन करनी है तो कल से जाना है। उनका ये सबसे बड़ी हैबिट है, वो टाइम के पाबंद है। उनको जिम छः बजे करना है तो करना है, उनको मैच के बाद workout करना है तो करना है। तो आपको भी ये वाली हैबिट आपके अंदर होनी चाहिए। वो अपने इंटरव्यू में बोलते हैं कि मेरा टाइम सबसे इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, तो आपको भी अपने पूरे दिन की एक एक मिनट यूज़ करनी है। आपको अपना टाइम टेबल बनाना है। आप सोचते नहीं रहो कि मुझे कल workout करना है, परसों workout करना है। आपको कभी भी ऐसा नहीं करना, आपको अपना टाइम टेबल पूरा बनाना है और टाइम के हिसाब से चलना है। अगर आप टाइम के बाद चलोगे तो आपको आज के टाइम में इतना कॉम्पिटिशन है क्रिकेट में, आप नहीं एडजस्ट कर पाओगे बड़े प्लेयर्स के साथ। तो आपको टाइम के साथ चलना है, सबसे पहला पॉइंट, इसलिए मैंने सबसे पहला रखा है टाइम मैनेजमेंट। और गाइस सेकंड, आपके अंदर जुनून होना चाहिए खेलने का। आपने सोच लिया मुझे क्रिकेटर बनना है, आप टाइम के भी पाबंद हो और आपके अंदर जुनून होना चाहिए। आपके अंदर प्रैक्टिस की लगन होनी चाहिए कि मुझे प्रैक्टिस डेली करनी है, मुझे सीखना है, मुझे कुछ नया सीखना है, ये आपके अंदर पूरा जुनून होना चाहिए। आप मैचेस खेल रहे हो तो पूरा जुनून से, जैसे virat kohli खेलते हैं।
उन्हें आप देखा करो कि कैसे उनके अंदर इतना जुनून है। जैसे कि आपको पता है उनके फादर एक्सपायर हो गए थे, आप और मैं होते तो कभी भी ऐसे नहीं खेलते। वो मैच खेल रहे थे, उन्हें पता था मेरे फादर एक्सपायर हो गए, फिर भी वो दिल्ली की टीम से मैच खेल रहे थे। दिल्ली की टीम हारने वाली थी, उन्होंने मैच ड्रॉ कराया था। उनके पापा घर पे एक्सपायर हो गए, वो फिर भी दिल्ली की टीम से मैच खेल रहे हैं। तो वो देखो उनके अंदर जुनून क्या है। आपको भी अपने अंदर क्रिकेट के प्रति ऐसा ही जुनून लाना है जैसे उनके अंदर है। वो मैच के लिए अपने फादर भी, फादर को भी भूल गए, एक्सपायर हुए फादर, कितनी बड़ी बात है ना आप हम सब, हम सब के लिए, आपके लिए। तो वो इतना, इतने बड़े रोल मॉडल है, तो आपको उनसे जुनून आपके उनके जैसा होना चाहिए आपके अंदर। अगर आपको अभी से, अभी से आप सोच रहे हो क्रिकेट खेलना, तो आप ये बातें अपने अंदर डाल लो कि जुनून मेरे, मेरे अंदर विराट कोहली जैसा होना चाहिए। वो सेलिब्रेशन भी ऐसे करते हैं जैसे लास्ट मैच, मतलब ऐसे खेलते हैं जैसे लास्ट मैच में परफॉर्म किया था, ऐसे ही सेम सेलिब्रेशन करते हैं। आपको भी ऐसे ही सेलिब्रेशन करना है, ऐसे ही हर मोमेंट को जीना है, हर मोमेंट को सेलिब्रेट करना है। वो हर मोमेंट को सेलिब्रेट करते हैं मैच में, हर मोमेंट को आप पूरा उन्हें पूरा देखा करो, पूरा इंजॉय करके खेलते हैं। आपको भी ऐसे ही पूरा डेडिकेट होकर जुनून से खेलना है पूरे मैच में। आपको ये नहीं कि आप ढीले मैच खेल रहे हैं कि मेरे से रन नहीं होंगे, आप पूरे डर डर के खेल रहे हो। पूरा आपको खुल के खेलना है, जुनून से खेलना है अपने। ये बातें उनके, उनके अंदर बहुत अच्छी है, आप भी ऐसी हुई ये बात उनसे सीखो। आपको कभी भी अपने मन में गिव अप, मतलब ये नहीं सोचना है कि मैच हार जाएंगे या मैच लास्ट बॉल तक खेलना है और जुनून से खेलना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको तीसरा बता रहा हूँ जो बहुत ही ज़रूरी है आज के टाइम में। आज के टाइम में ये बात आपके अंदर नहीं है तो आप cricketer नहीं बन सकते। उनकी फिटनेस, उनकी फिटनेस जिस लेवल पे है ना गाइज, आपको उनको उसको टच करना पड़ेगा। अगर आप उसको टच नहीं कर सकते, फिटनेस आपकी उस लेवल पे नहीं है, तो आज के टाइम में आप भूल जाओ खेलना, आप cricketer नहीं बन सकते हो अगर आपकी फिटनेस, आप मोटे दिखते हो, क्योंकि आप खेल सकते हो, आप अगर आपकी अच्छे परफॉर्मेंस का आप स्टेट खेल सकते हो, आप ऊपर लेवल तक नहीं जाओगे अगर आपकी फिटनेस अच्छी नहीं है। तो फिटनेस पे आप सबसे पहले काम करो। मैंने इतना वीडियो बनाया फिटनेस पे batsman बॉलर की, आई बटन पे मैं लिंक भी दे दूंगा, आप वो ज़रूर जाके देखें। और बिना फिटनेस के आप नहीं खेल सकते। वो उनका आपने आ, सुना होगा, वो मैच के बाद भी, टेस्ट मैच होते हैं उनके बाद भी वो जिम करते हैं, एक एक घंटा जिम लगाते हैं। और आपको एक और बात बताऊं virat kohli से रिलेटेड, उन्होंने एक आईपीएल के मैच में 2013-14 की बात है शायद, हाँ 13-14 की बात है, उन्होंने एक मैच में सोचा कि मुझे सब कुछ अपनी फिटनेस चेंज करनी है। पहले आपको पता है वो कितने मोटे होते थे, तो उस दिन के बाद और आज आप उनकी फिटनेस देख सकते हैं। वो अपने इंस्टाग्राम पे डालते रहते हैं अपनी फिटनेस की वीडियो, आप वहाँ जाके देखें, वो डेली फिटनेस करते हैं। आपको भी ऐसी ही फिटनेस करनी है, आपको भी डेली डेली सीखना है, डेली फिटनेस करनी है, डेली थोड़ा वेट ट्रेनिंग करनी है। अगर आप छोटे हो तो अपने वेट से कर सकते हो, अगर आप थोड़ा बड़े हो, 18-19 साल से के हो गए हो, तो आप जिम में भी स्टार्ट कर सकते हैं। और फिटनेस गाइज एक दिन का नहीं, अगर आप आपने सोचा कि एक दिन में मैं अपनी बॉडी लैंग्वेज या पूरा चेंज कर लूँगा, ऐसे नहीं होगा। आपको पूरे साल भर मेहनत करनी होती है, आपको धीरे धीरे पूरे साल भर मेहनत करनी होती है, बहुत ज़रूरी है फिटनेस। तो आप पूरा फोकस करें फिटनेस। अब मैं आपको फोर्थ पॉइंट बताता हूँ जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। आपके अंदर नेवर गिव अप वाली फीलिंग होनी चाहिए।
क्या होता है विराट कोहली के अंदर ये है, आपको बताता हूँ कैसे है। वो एक बार रणजी के 19 खेल के आए, उनका रणजी में सिलेक्शन नहीं हुआ था। स्टार्टिंग के बता रहा हूँ, स्टार्टिंग के दौर का आपको नहीं पता उनके बारे में, उनका रणजी में सिलेक्शन नहीं हुआ। तो अगर वो भी उस टाइम सोच लेते कि नहीं मुझे क्रिकेट छोड़ना है, या उनके उस टाइम पे उनके लिए बैड फेस चल रहा था बहुत, अगर वो भी सोचते कि मैं नहीं खेल सकता या मेरे लिए क्रिकेट नहीं बना है, तो आज इंडिया को विराट कोहली कैसे मिलता, इतना बड़ा प्लेयर कैसे मिलता। तो आपको भी यही सोचना है, आपको भी गिव अप वाली फीलिंग अपने अंदर नहीं लानी है। अगर आपका एक साल अच्छा नहीं हुआ, कुछ महीने कुछ मैचेज मैचेज अच्छे नहीं हो रहे हैं या विकेट नहीं मिल रहे, तो आपको गिव अप नहीं करना है, आपको मेहनत करनी है, आपको सोचना है कि मुझे विकेट क्यों नहीं मिल रहा है। क्रिकेट में एक दिन अच्छा एक दिन बुरा होता है, सबके साथ होता है, विराट कोहली के साथ भी होता है, सबके साथ होता है। कोई भी क्रिकेट देख लीजिए, सब मैच में रन नहीं मारते हैं कोई भी। तो आपको बैड फेस देख के उसको गिव अप नहीं करना है, आपको लड़ना है उससे। आप लड़ोगे तो जब भी तो रन होंगे आपसे। आप सोच लोगे नहीं मैं भी क्रिकेट खेलता हूँ, मुझे पता है आपका एक मैच अच्छा नहीं होगा, दो मैच अच्छा नहीं होगा, पर उसके बाद ऐसा कमबैक करोगे कि सब देखते रहेंगे कि हाँ लड़के में कुछ दम है, आपके अंदर भी कॉन्फिडेंस वाली फील होगी। तो आपको छोड़ना नहीं है, एक मैच खराब हो गया तो आपको छोड़ना नहीं है। रन भी सबके लगते हैं, आपके रन नहीं लगे तो आप बॉलर नहीं बन सकते। अगर आप जीरो पे आउट नहीं होगे तो आपको पता नहीं चलेगा। आप सब मैच में हंड्रेड करोगे तो आप कैसे सीख सकते हो। तो अगर आप कुछ बैड फेस आ रहा है तो उससे डरना नहीं है आपको, आपको पूरा कॉम्पिटिशन करना है और गिव अप नहीं करना है बिल्कुल भी। तो ये फोर्थ पॉइंट था, बहुत इंपॉर्टेंट था आपके लिए। आप मेहनत करो, आप हंड्रेड परसेंट खेल सकते हो। आपको कुछ भी मोटिवेशन मिला मेरी वीडियो से या कुछ भी अच्छा लगा, वो पॉइंट आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। कमेंट किया करें आप, मुझे पता चलता है आपको मेरी वीडियो अच्छा लग रहा है, समझ आ रहा है, कुछ भी आपको प्रॉब्लम लगा फिर भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इस इस वीडियो पे सौ सौ लाइक हंड्रेड लाइक का एम है, आप करें तो मुझे पता चलेगा आप तक मेरी वीडियो पहुंच रही है या आपको अच्छा लग रहा है। और थैंक यू गाइज, आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।